आज की जो वैकेंसी है ये आपको मेट्रो में होने वाली है। मेट्रो में बहुत बम्पर वैकेंसी अभी निकल कर आ रही है, जिसमें कि टोटल पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर 424 पोस्ट के लिए बम्पर वैकेंसी अभी निकली है, जिसमें कि फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया से कहीं से भी बिलोंग करते हैं जरूर से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, बी बी टेक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप I T I holders हैं तो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे ब्रांच है, जैसे कि सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, बहुत सारे बहुत सारे ब्रांच है। सभी को मैं डिटेल्स में बताऊंगा, तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे, जरूर से इसको अप्लाई कर लीजिएगा। अच्छी खासी आपको यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है, जिसमें कि आपको तैंतीस हज़ार से लेकर के एक लाख तक के बीच में सैलरी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। तो जल्दी से इस वीडियो को लास्ट तक देखिए सभी कुछ। अगर आप इसमें एलिजिबल होंगे, इंटरेस्टेड होंगे तो जरूर से इसको अप्लाई कर लीजिएगा। अप्लाई कैसे करना है मैं वीडियो के लास्ट में बता दिया हूँ, दिखा दिया हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखोगे। और लिंक जो है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे देता हूँ सभी का अप्लाई ऑनलाइन का, तो वहाँ पर क्लिक करके डायरेक्टली आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो सभी को जाने के लिए वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर से लाइक कर दीजिए, जिनसे कि मुझे मोटिवेशन मिलती रहती है आप लोग के लिए अच्छी अच्छी रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन लाने के लिए। और चैनल पर पहली बार विजिट करिए, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सिलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नोटिफिकेशन है, और ये जो नोटिफिकेशन है अभी आ रही है Gujarat metro rail corporation limited GMRC limited की तरफ से। और ये जो वैकेंसी है आपको इसमें जूनियर इंजीनियर का पोस्ट है। इसमें जो है आपको ये गुजरात मेट्रो की तरफ से वैकेंसी निकल कर आ रही है। और गुजरात मेट्रो जो है ये आता है फिफ्टी फिफ्टी ज्वाइंट वेंचर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का और गवर्नमेंट ऑफ गुजरात का। यहाँ पर आप देख सकते हैं government of India and government of Gujarat का ये फिफ्टी फिफ्टी ज्वाइंट वेंचर है। तो इसके तरफ से अभी ये वैकेंसी निकली है। इसमें बहुत सारे पोस्ट हैं, जिसमें सभी कुछ मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा। और ये जो नोटिफिकेशन है आपको हमारे Telegram चैनल पर मिल जाएगा। तो Telegram चैनल का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में दिया गया है, जरूर से ज्वाइन होकर के रहिएगा। वहाँ पर आपको सभी लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहती है। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं GMRC invite application from young या dynamic and motivated person of Indian nationality. तो ऑल इंडिया से कहीं से भी आप बिलोंग करते हैं जरूर से आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो पोस्ट है इसकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है वो टेंथ ऑफ मई 2023 से स्टार्ट हो चुकी है, और इसकी जो लास्ट डेट है नाइन्थ ऑफ जून 2023 इसका लास्ट डेट है। और इसका एप्लीकेशन फ़ी जमा करने का भी यही सेम डेट है, 10 मई से लेकर के 9 जून तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और डेट ऑफ टेस्ट की बात करें तो टेंटेटिवली यहाँ पर जुलाई 2023 में रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं कि कौन कौन से इसमें पोस्ट हैं जिस पे वैकेंसी अभी निकली है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसमें आपको स्टेशन कंट्रोलर का पोस्ट दिखेगा, कस्टमर रिलेशनशिप असिस्टेंट का, जूनियर इंजीनियर का। टोटल पोस्ट की बात करें तो ये 420 प्लस पोस्ट में ये वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, जिसमें कि यहाँ पर देख सकते हैं 150 पोस्ट है, 46 पोस्ट है, 31, 28 और 12। और नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा 58 पोस्ट यहाँ पर। तो ये सभी टोटल मिला करके अभी जो टोटल पोस्ट बनता है इसमें 424 पोस्ट है टोटल। इसमें वैकेंसी की बात करें तो 424 पोस्ट के लिए वैकेंसी यहाँ पर निकली है, जिसमें जो यहाँ पर टोटल वैकेंसी में कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं तो डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, बी बी टेक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप I T I holders हैं तो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
पहला जो यहाँ पर पोस्ट है स्टेशन कंट्रोलर का पोस्ट है और इसमें यहाँ पर जो सैलरी मिलने वाली है तैंतीस हज़ार से लेकर के एक लाख के बीच में आपको यहाँ पर सैलरी देखने के लिए मिलेगी। टोटल पोस्ट की बात करें तो 150 पोस्ट है और क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं diploma in engineering in mechanical, electrical, computer engineering और इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन डिसिप्लिन में अगर आप लोग कर रखे हैं डिप्लोमा तो अप्लाई कर पाएंगे। सेम डिसिप्लिन में अगर आप बी बी टेक भी कर रखे हैं तो भी अप्लाई कर पाएंगे। हायर क्वालिफिकेशन भी इसमें एलिजिबल है, आगे मैं आपको दिखाऊंगा बताऊंगा। यहाँ पर देख सकते हैं डेट देख सकते हैं अठारह से लेकर के अट्ठाईस के बीच में आपका एज होना चाहिए। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कस्टमर रिलेशनशिप असिस्टेंट का सी आर ए। इसमें पच्चीस हज़ार से लेकर के अस्सी के बीच में सैलरी मिलने वाली है। फोर्टी सिक्स पोस्ट है और इसमें qualification science graduate in physics chemistry mathematics discipline में होना चाहिए। अठारह से अट्ठाईस इसमें भी एज रखा गया है। उसके बाद नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपको जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी आपको देखने के लिए मिल रही है, जिसमें यहाँ पर सैलरी तैंतीस हज़ार से लेकर के एक लाख के बीच में सैलरी मिलेगी। और पोस्ट में देख सकते हैं JE electrical, JE electronics, JE mechanical, JE civil. इसमें जो यहाँ पर देख सकते हैं जूनियर इंजीनियर का अलग अलग पोस्ट है। इसमें जूनियर इंजीनियर का एक पोस्ट है जिसमें थर्टी वन पोस्ट है और इसमें qualification diploma in electrical engineering from a government recognised university या इंस्टीट्यूट से होना चाहिए और अठारह से अट्ठाईस के बीच में आपका एज होना चाहिए। नेक्स्ट वैकेंसी जो है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रॉनिक्स के पोस्ट हैं, जिसमें कि अगर आप डिप्लोमा कर रखे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग से तो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल का है, जिसमें ट्वेल्व पोस्ट है और डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग आपका होना चाहिए फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से। Next vacancy junior engineer civil का है, जिसमें कि यहाँ पर ओनली सिक्स पोस्ट है और यहाँ पर diploma in civil engineering qualification है in from government recognised university या इंस्टीट्यूट से। एटीन से लेकर के ट्वेंटी एट के बीच में भी आपका एज होना चाहिए। तो ये जूनियर इंजीनियर का पोस्ट था। उसके बाद जो पोस्ट है यहाँ पर मेंटेनर का पोस्ट है, यहाँ पर फीटर का पोस्ट है, जिसमें कि यहाँ पर मेंटेनर फीटर में फिफ्टी एट वैकेंसी है। एस एल सी यानी कि टेंथ पास करने के बाद अगर आप I T I कर रखे हैं दो ईयर का तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर tenth plus I T I qualification required है। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो I T I holders हैं वो लोग भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से पच्चीस के बीच में आपका जो एज है वो होना चाहिए। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपको मेंटेनर इलेक्ट्रिकल का है, इलेक्ट्रॉनिक्स का है, जिसमें कि अगर आप लोग टेंथ पास करने के बाद आईटीआई कर रखे हैं या टेंथ पास करने के बाद इलेक्ट्रॉनिक्स में आईटीआई या इलेक्ट्रिशियन में आईटीआई कर रखे हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इस सिक्सटी पोस्ट और इसमें थर्टी थ्री पोस्ट, टोटल पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर चार सौ चौबीस पोस्ट के लिए टोटल वैकेंसी निकली है। तो बम्पर वैकेंसी है, जरूर से ट्राई कीजिएगा, अप्लाई कीजिएगा। अब हायर क्वालिफिकेशन से रिलेटेड क्राइटेरिया यहाँ पर दिया गया है, जिसमें पढ़ सकते हैं candidate also along with higher qualification in respective discipline can also apply. तो यहाँ से आप कन्फ्यूजन आपका दूर हो गया होगा कि ऐसे कैंडिडेट जो डिप्लोमा कर रखे हैं वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं, जो बी बी टेक कर रखे हैं वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं और जो I T I holders हैं वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो भी हायर क्वालिफिकेशन जिनके पास है वो लोग भी एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं।
क्वालिफिकेशन में यहाँ पर एक चीज़ और दिया गया है कि minimum qualification is already mention above in the column number six of page number one, जो कि मैंने अभी आपको बताया। Candidate appearing for final year exam और डिप्लोमा या डिग्री या ITI can also apply for the suitable post. तो बहुत सारे ऐसे कमेंट आते रहते हैं कि फाइनल ईयर के कैंडिडेट एलिजिबल हैं कि नहीं, तो जो एडवर्टाइजमेंट में एलिजिबल रहता है तो उसमें साफ साफ करके लिख दिया जाता है। तो मैं बता भी देता हूँ, जिसमें नहीं लिखा रहता तो उसमें मैं स्किप कर देता हूँ। तो यहाँ पर जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो डिप्लोमा या बी बी टेक या I T I के फाइनल ईयर या सेमेस्टर के कैंडिडेट हैं, वो लोग भी इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो ज़रूर से कर सकते हैं। एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, candidate can not apply for more than one post. तो इसमें आप एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई करना कर सकते हैं, एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जॉब प्रोफाइल के बारे में दिया गया है कि अगर आप जॉब प्रोफाइल देखना चाहते हो, क्या जॉब्स आपको करने होंगे, क्या काम करने होंगे, तो यहाँ पर दिया गया है। अब बात करते हैं कि इसमें किस तरीके से आपका सिलेक्शन होगा, क्या सिलेक्शन प्रोसीजर इसमें रखा गया है। तो इसमें यहाँ पर पेपर बेस्ड आपका इसमें टेस्ट होगा, जिसमें कि जो भी कैंडिडेट इसमें एलिजिबल होंगे उनके लिए यहाँ पर एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा, जिसमें कि रिटन टेस्ट यहाँ पर हंड्रेड मार्क्स का और गुजराती लैंग्वेज टेस्ट आपका यहाँ पर ट्वेंटी मार्क्स का होगा। तो इसमें जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो गुजराती लैंग्वेज जानते हैं वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि अप्लाई तो सभी कर सकते हैं, लेकिन आपका इसमें गुजराती लैंग्वेज का टेस्ट होगा, तो अगर आप सीख सकते हो तो ये आपको पास करना होगा टेस्ट, तो ये इसमें दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर लिखा गया कि सिक्योरिंग मिनिमम स्कोर आपका कैंडिडेट को सिक्सटी परसेंट मार्क स्कोर करने होंगे रिजर्वेशन के अनुसार से। अगर जो ओबीसी या S T S T E W S में आते हैं उनको फिफ्टी परसेंट मार्क स्कोर करने होंगे। In the test of Gujarati language shall only be considered for selection, the mark in Gujarati language will not be considered for merit listing. तो ये चीज़ इसमें ध्यान दीजिएगा कि गुजराती लैंग्वेज में आपको ट्वेंटी मार्क्स का होगा, तो यहाँ पर आपको सिक्सटी परसेंट मार्क स्कोर करने होंगे जनरल कैंडिडेट के। अगर आप अदर स्टेट से आते हैं तो यहाँ पर आपको बीस में से आपको सिक्सटी परसेंट मार्क स्कोर करने होंगे। और जो गुजरात से बिलोंग करते हैं कोई रिजर्वेशन कैटेगरी में, जैसे एस सी एस टी या O B C I W S को, उनको फिफ्टी परसेंट। तो जो ये क्वालिफाई करेंगे उन्हीं लोगों का सिलेक्शन होगा, उन लोगों को फाइनल मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन होगा। लेकिन ये मार्क आपको जुटेगा नहीं, मार्क जो जुटेगा ये रिटन टेस्ट का ओनली हंड्रेड मार्क्स का, लेकिन ये आपको क्वालिफाइंग नेचर का है गुजराती लैंग्वेज टेस्ट, तो इसको ज़रूर से ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर सैलरी पे या जो सैलरी आपको कितनी मिलने वाली है, यहाँ पर दिया गया अलग अलग जो आपको यहाँ पर पोस्ट है, जैसे कि station controller, train operator, customer relationship assistant, junior engineer, तो ये सभी का स्टिपेंड यहाँ पर आपको ट्रेनिंग पीरियड के दौरान रहेगा, जिसमें कि यहाँ पर दिया गया कि पर मंथ आपको इतना दिया जाएगा। उसके बाद आपका इसमें जो सैलरी है, जो पे बैंड था उसमें उसके अनुसार से आपको दी जाएगी। अब बात करते हैं कितनी एप्लीकेशन फ़ी आपको पे करने होंगे। तो यहाँ पर जनरल, उसके बाद अनरिजर्व कैटेगरी जो में आते हैं उन लोगों को यहाँ पर छः सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी पे करना होगा, जबकि एस सी एस टी या ओ बी सी कैंडिडेट या ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट को यहाँ पर एक सौ पचास रुपये और एस सी बी सी या ओ बी सी कैंडिडेट को यहाँ पर तीन सौ रुपये पे करने होंगे। कैसे इसको अप्लाई करना है तो आप इसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उस लिंक पर क्लिक करके इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन कब से कब तक होगा तो टेंथ ऑफ मई से लेकर के नाइन्थ ऑफ जून तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। Apply Link पे जैसे ही क्लिक करोगे आप लोग यहाँ पर आ जाओगे, ये इसका Official Website है। यहाँ पर आने के बाद आपको इसका करियर सेक्शन में ये नोटिफिकेशन का यहाँ पर डिटेल्स दिख जाएगा।
यहाँ से देख सकते हैं दस पाँच से लेकर के नौ छः तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर आप लोग को ऑनलाइन अप्लाई ऑनलाइन यहाँ पर पोस्ट का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने में आएगा। तो ये सभी चीज़ जो भी यहाँ पर डिटेल्स आपसे मांगे जाएंगे सभी कुछ यहाँ पर डिटेल्स डाल करके आप इसको फिल कर सकते हैं। ये जो है online job application system government of Gujarat के द्वारा, ये यहाँ पर आपको आना होगा। यहाँ से मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक दे दूँगा। तो यहाँ पर आप किस में अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे कि Gujarat metro rail corporation limited, तो आपको इसको सिलेक्ट करना है। जैसे इसको सिलेक्ट करोगे तो उसके बाद यहाँ पर जो भी एडवर्टाइजमेंट है सभी का यहाँ पर डिटेल्स में आ जाएगा। तो यहाँ से आप जो भी डिटेल्स देखना चाहते हैं डिटेल्स देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अप्लाई का बटन दिखेगा। जो भी पोस्ट जैसे कि जूनियर इंजीनियर का आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ से उसके सामने में जो भी यहाँ पर अप्लाई का बटन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना होगा। तो ये जो फॉर्म है सक्सेसफुली आपका अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पर बेसिक से डिटेल्स पूछे जाएंगे जिस जो कि आप यहाँ पर भी पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर अप्लाई नो वाले बटन पर आप क्लिक कीजिएगा। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने में आएगा। यहाँ पर आके पहले न्यू रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, बर्थ डेट डाल करके यहाँ पर अप्लाई विथ OTR करके आप लोग इसको अप्लाई कर लीजिएगा। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Video को ज़रूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।